आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, आज का हमारा प्रश्न है, हमें निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित समीकरण को हल करके theta के व्यापक मान ज्ञात कीजिए। हमारा समीकरण है दो cos theta धन कॉस तीन theta बराबर जीरो। तो हम सबसे पहले अपना दिया गया समीकरण लिख लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा दो cos theta धन कॉस तीन theta बराबर जीरो। तो हम दो cos theta को तोड़ कर लिख लेते हैं, cos theta धन cos theta, ये हो जाएगा धन कॉस तीन theta बराबर जीरो। चूँकि हम जानते हैं कि कॉस ए धन कॉस बी बराबर दो कॉस ए धन बी बटे दो गुणे कॉस ए ऋण बी बटे दो होता है, ये हमें सर्वसमिका पता है। अतः हम इन दोनों पक्षों को अगर ए बराबर theta और बी बराबर थ्री theta ले लें तो हम क्या लिख सकते हैं, ये हमारा cos theta तो cos theta ही होगा, इनकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, दो कॉस ए धन बी मतलब theta धन तीन theta, तो theta धन तीन theta बटे दो गुणे कॉस ए ऋण बी मतलब कि theta ऋण तीन theta बटे दो बराबर जीरो। तो यहाँ हम देखते हैं, इसको अगर सरल कर लें तो ये हो जाएगा हमारा cos theta धन दो cos theta तीन theta चार theta, चार theta बटे दो क्या हो जाएगा दो theta गुणे कॉस, ये हो जाएगा हमारा ऋण दो theta बटे दो, तो ये क्या हो जाएगा ऋण theta, तो ये हम क्या लिख सकते हैं ऋण theta बराबर जीरो। चूँकि हम जानते हैं कि कॉस ऋण theta बराबर cos theta होता है, ये हमें पता है, कॉस ऋण theta बराबर cos theta होता है, तो हम क्या लिख सकते हैं cos theta धन दो कॉस दो theta गुणे कॉस ऋण theta बराबर cos theta होता है, तो इसको जगह हम लिख देंगे cos theta। हम देखते हैं कि cos theta cos theta इन दोनों पक्षों में है तो कॉमन निकाल लेते हैं, तो हमारा यहाँ से cos theta का मान निकल के आ जाएगा cos theta गुणे एक धन, यहाँ पे एक बचा धन दो कॉस दो theta बराबर जीरो। तो हम देखते हैं कि cos theta zero होगा या एक धन दो cos theta बराबर जीरो होगा, दोनों में से कोई एक जीरो होगा। तो हम ये दोनों जीरो होंगे। तो हम लिख सकते हैं cos theta बराबर जीरो या एक धन दो कॉस दो theta बराबर जीरो। तो चूंकि हम जानते हैं cos theta बराबर, हम जानते हैं कि कास पाई बटे दो जो होता है जीरो के बराबर होता है, जिसको हम लिख सकते हैं कास पाई बटे दो, और इसको हम अगर इधर लेके जाएं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कास दो theta बराबर ऋण एक, दो का भाग देंगे तो ऋण एक बटा दो, तो ये हमारा क्या हो जाएगा कास दो theta बराबर, हम जानते हैं कि कास पाई बटे तीन का मान क्या होता है एक बटे दो, तो ये हो जाएगा ऋण कास पाई बटे तीन। और हमें ये भी पता है कि यदि हमें पता है कि ऋण cos theta जो होता है कॉस पाई ऋण theta के बराबर होता है, ये हमें पता है। अतः हम ऋण को अंदर ले जाएंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कास दो theta बराबर कास पाई ऋण पाई बटे तीन। तो अगर हम इसको सरल कर लें तो हमारा ये कास दो theta बराबर क्या हो जाएगा, तीन पाई ऋण पाई, तो ये हो जाएगा दो पाई बटे तीन, तो ये हो जाएगा कास दो पाई बटे तीन। अब चूंकि हम जानते हैं कि यदि cos theta डैश बराबर कास अल्फा हो तो जो theta डैश का व्यापक मान निकल के आता है क्या होता है, दो एन पाई धन ऋण अल्फा, जहां हमारा एन क्या होता है, धनात्मक पूर्णांक होता है। तो यदि हम इन दोनों समीकरण को तुलना करें तो हमारा theta जो निकल के आएगा, theta बराबर दो एन पाई धन ऋण अल्फा की जगह हम क्या रख देंगे, पाई बटे दो, तो यहाँ से theta हमारा ये निकल के आ गया। और अगर हम इस समीकरण और इस समीकरण की तुलना करें तो हमारा दो theta बराबर दो एन पाई धन ऋण और अल्फा की जगह क्या लिख देंगे, दो पाई बटे तीन रख देंगे। तो यहाँ से हमारा theta का मान जो आएगा दो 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 तीनों में है तो ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एन पाई धन ऋण पाई बटे तीन। तो theta बराबर हमें क्या प्राप्त हो गया, theta बराबर दो एन पाई धन ऋण पाई बटे दो और theta बराबर एन पाई धन ऋण पाई बटे तीन, जहां एन दोनों में क्या है, धनात्मक पूर्णांक संख्या है। तो हमें theta का व्यापक मान पता चल गया। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।